आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। विराट कोहली के बराबर पहुंचे यशस्वी जायसवाल। एक ओवर में चार विकेट, नौ दिन पहले तक जिसका अता पता नहीं। भारत ने अपनी धरती पर लगातार सातवीं टेस्ट श्रृंखला जीती। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। विराट कोहली के बराबर पहुंचे यशस्वी जायसवाल। पांचवें टेस्ट में किंग और सुनील गावस्कर से आगे निकलने का मौका। इंग्लैंड के खिलाफ चल रही टेस्ट सीरीज में भारतीय आगामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल बल्ले से धूम मचा रहे हैं। अब तक खेले गए चार मुकाबलों में यशस्वी ने तिरानवे पॉइंट पचास की औसत से 655 रन बनाए हैं। यशस्वी अब तक इस सीरीज में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बन चुके हैं। इस धमाकेदार प्रदर्शन के साथ ही वह घरेलू टेस्ट सीरीज के संयुक्त रूप से दूसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी बन चुके हैं। उन्होंने विराट कोहली के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। यशस्वी जायसवाल के पास अब कोहली के आगे निकलने का मौका भी है। इससे पहले एक टेस्ट श्रृंखला में 600 रन बनाने के मामले में यशस्वी जायसवाल ने भारत के महान बल्लेबाज सुनील गावस्कर, विराट कोहली, राहुल द्रविड़ और दिलीप सरदेसाई की बराबरी की थी। जायसवाल ने मौजूदा सीरीज के दूसरे और तीसरे टेस्ट में दो दोहरे शतक जमाए थे। गावस्कर ने 1970-71 की इस सीरीज के चार शतक और तीन अर्धशतकों का सात सौ चौहत्तर रन बनाए थे। हालांकि इस उपलब्धि तक पहुंचने के लिए यशस्वी को धर्मशाला में एक बड़े शतक की जरूरत होगी। यशस्वी जायसवाल जिस फॉर्म में है, उनके लिए ये कोई मुश्किल काम भी नहीं है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। एक ओवर में चार विकेट, नौ दिन पहले तक जिसका अता पता नहीं था, उस गेंदबाज ने पाकिस्तान सुपर लीग में रचा इतिहास। क्रिकेट में कब कौन सा खिलाड़ी जीरो से हीरो बन जाए कहा नहीं जा सकता। फिलहाल कुछ इस अंदाज में हीरो बनने ही पाकिस्तान के 29 साल के लेग स्पिनर आरिफ याकूब। नौ दिन पहले तक इनका कोई अता पता नहीं था, लेकिन 26 फरवरी की शाम इनकी गेंदों ने लाहौर की पिच पर ऐसा कहर बरपाया कि अब उनका नाम पीएसएल के इतिहास के पन्नों में दर्ज किया गया है। इस्लामाबाद यूनाइटेड जो एक वक्त में 202 रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए एस अठारह ओवर में एक रन बनाकर फ्रंट फुट पर दिख रही थी। वो आरिफ याकूब के कमान की बदौलत पेशावर जालिम के खिलाफ अचानक ही बैकफुट पर चली गई। आरिफ याकूब ने जो कमाल किया वो उनके उस एक ओवर से जुड़ा रहा जिसने इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम के अफरा तफरी मचा दी। इस्लामाबाद यूनाइटेड पर आरिफ याकूब का टूटा कहर। इस्लामाबाद यूनाइटेड की पारी के 19वें ओवर में देखने को मिला। इस ओवर में इस्लामाबाद यूनाइटेड के विकेटों की टैली अचानक ही चार विकेट से आठ विकेट पर जा पहुंची, क्योंकि आरिफ याकूब ने गेंदबाजी ही कुछ ऐसी की है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। भारत ने अपनी धरती पर लगातार सत्रहवीं टेस्ट श्रृंखला जीती। 26 फरवरी को एजेंसी अपनी सरजमी पर बादशाहत एक बार फिर साबित करते हुए भारतीय टीम ने बैजबॉल को बेस ओवर साबित कर दिया है और चौथे क्रिकेट टेस्ट में इंग्लैंड को चौथे ही दिन पाँच विकेट से हराकर अपनी मेजबानी में लगातार सत्रहवीं एक सौ बयानवे रन से लक्ष्य का पीछा करते हुए भारत ने कल के स्कोर बनाकर किसी नुकसान के 40 रन से आगे खेलना शुरू किया था। सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और कप्तान रोहित शर्मा पहले विकेट के लिए 44 रन छोड़े। दोनों के विकेट गिरने के बाद रजत पाटीदार और रविंद्र जडेजा भी सस्ते में आउट हो गए, लेकिन शुभमन गिल और ध्रुव जुरेल ने बहत्तर रन की साझेदारी करके टीम को जीत तक पहुंचाया। भारत ने श्रृंखला के तीन एक की विजयी बढ़त बना ली, जबकि पांचवा और आखिरी मैच सात मार्च से धर्मशाला में खेला जाएगा। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे इंस्टा, हाई क्विक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।